नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल जॉब पोर्टल पर। जैसा कि आप वीडियो के थंबनेल में देख चुके हो, आज की इस वीडियो के अंदर हम Ex-servicemen vacancy नोटिफिकेशन लेके आए हैं, जो डीजीआर यानी डायरेक्टरेट जनरल ऑफ रीसेटलमेंट के द्वारा प्रोवाइड की गई है। यहाँ पर आप देख पा रहे हो life insurance corporation of India के अंदर जोनल ऑफिस कानपुर के लिए ये पोस्ट निकली है और इस पोस्ट का नाम है जोनल SECURITY OFFICER। मतलब कि जोनल SECURITY OFFICER के रूप में ये पोस्ट निकली है। कानपुर के अंदर इसकी लोकेशन है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि कानपुर के ही Ex-servicemen इसको अप्लाई कर सकते हैं, पूरे ऑल इंडिया के Ex-servicemen इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आगे बात करें, अ, पे की, तो बेसिक पे यहाँ पर होगी रुपये तिरपन हज़ार सात सौ पच्चीस और पूरी पे स्केल आप यहाँ पर देख पा रहे हो, ये हमारी पूरी पे स्केल होगी पोस्ट के लिए। इसके साथ साथ जो बेसिक पे से अदर जो अलाउंसेज होंगे जैसे D A, H R A, C C A, वो भी यहाँ पर एप्लीकेबल होंगे। क्वालिफिकेशन की बात करें तो जो भी रिटायर्ड डिफेंस पर्सन है, किसी भी, आ, नेवी, आर्मी या फिर एयरफोर्स के अंदर कमीशन रैंक के, वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर उन्होंने स्पेशली कह रखा है कि, आ, इंटरव्यू के लिए जब आपको बुलाया जाएगा तो उसका पूरा खर्चा एसी टू ट्रेन का आपको आने जाने का प्रोवाइड किया जाएगा। मैक्सिमम एज की बात करें तो 1 सितंबर 2018 तक आप 56 साल से ज़्यादा उम्र के नहीं होने चाहिए। वैकेंसी अब कितनी है अभी इन्होंने ये डिटेल नहीं दी है, वो रिक्वायरमेंट के हिसाब से देखेंगे कि कितनी यहाँ पर फिलअप करना है। प्लेस की सबसे पहले initial posting zonal office Kanpur के अंदर ही होगी और जो, अ, विलिंगनेस है वो डीजीआर को लास्ट डेट से पहले अपना नाम दे कि हमें इस पोस्ट के ऊपर अप्लाई करना है। तो लास्ट डेट यहाँ पर 28 अक्टूबर 2018 है। तो जितने भी हमारे Ex-servicemen ऑफिसर हैं वो 28 अक्टूबर 2018 से पहले पहले डीजीआर को अपनी विलिंगनेस दें। डीजीआर ने यहाँ पर अपनी ईमेल भी दे रखी है कि आप डीजीआर के जो ईमेल है DGR job officers at the rate D E S W dot government dot in, इसके ऊपर आप अपनी मेल भेजें। और इसके लिए जो आपको डिटेल देनी होगी, यहाँ पर आप employer name of post, DGR registration number, service number, rank, name, date of birth और आपका सीवी या फिर जो बायोडेटा होता है वो फिलअप करके इस आईडी के ऊपर, इस मेल के ऊपर आप सेंड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर बात करें कि, अ, यहाँ पर जो बेनिफिट क्या पेएबल होंगे जोनल SECURITY OFFICER के लिए, तो यहाँ पर सबसे पहले, अ, बात करें तो ये जो पोस्ट है ये टर्म ऑफ अपॉइंटमेंट मतलब कॉन्ट्रेक्चुअल अपॉइंटमेंट है, 3 साल के बाद ये रिन्यू हो जाती है। मैक्सिमम 7 साल का यहाँ पर टेनर है और इस किसी भी शर्त में आप 60 साल से ऊपर नहीं होनी चाहिए। उसके बाद सैलरी की बात करें तो बेसिक सैलरी यहाँ पर तिरपन हज़ार सात सौ पच्चीस होगी। उसके बाद जितने भी हमारे अलाउंसेज हैं D A, H R A, C C A वो भी एप्लीकेबल होंगे। पी एफ बेनिफिट बेसिक का 10% दिया जाएगा।
स्टाफ क्वार्टर भी दिया जाएगा, रेजिडेंशियल टेलीफोन दिया जाएगा और उसका एक्सपेंस भी दिया जाएगा। लीव ट्रैवल कंसेशन की बात करें तो पहले तीन टर्म की तीन साल के लिए फर्स्ट टर्म एलटीसी एक बार दी जाएगी, उसके बाद दो साल कंप्लीट होने के बाद फिर से यहाँ पर एक बार एलटीसी दी जाएगी। इसके बाद entertainment allowance, newspaper reimbursement, reimbursement of purchase of briefcase भी प्रोवाइड किया जाएगा और कन्वीनियंस अलाउंस के रूप में फिक्स्ड हज़ार रुपये पर मंथ दिए जाएंगे। और फैमिली शिफ्टिंग के लिए भी यहाँ पर जो डिवीजन मैनेजर कैडर के लिए एप्लीकेबल है वो प्रोवाइड किया जाएगा। पीएल इनकैशमेंट की बात करें तो 100 days on completion of tenure की यहाँ पर मैक्सिमम पीएल दी जाएंगी। और एयर ट्रैवल ऑन टूर, अगर ऑफिशियल काम से आपको जाना पड़ता है तो एयर ट्रैवल भी अलाउड है। टीई की बात करें तो डिविजनल मैनेजर कैडर के हिसाब से ही टीई भी एप्लीकेबल होगा। और ज़्यादा जानकारी आपको इस पोस्ट के लिए क्या काम करना होगा, क्या यहाँ पर क्या क्या गाइडलाइंस फॉलो करनी है, वो आपको इस फॉर्म के अंदर मिल जाएंगी। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ये मिल जाएगा, आप अच्छे से पढ़ें और डीजीआर की जो ईमेल है उसके ऊपर आपका बायोडाटा भेज दें। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो से संबंधित जानकारी आपको पसंद आई तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। फिर हाजिर होंगे आपके सामने लेटेस्ट जॉब अपडेट के साथ। तब तक के लिए स्टे अपडेटेड, गेट कनेक्टेड। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।